Hi friends, welcome to Abida's kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं एक बहुत ही बढ़िया सा नाश्ता जिसे हम बनाएंगे बासी रोटियों से। तो फ्रेंड्स, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं रेसिपी।
तो फ्रेंड्स, ये है हमारी रात की बची हुई रोटियां, ज़्यादा पुरानी नहीं है, रात की ही हैं। तो अब हम इनसे देखिए नाश्ता बनाते हैं। सबसे पहले एक बाउल लेंगे और इसमें हम baisin डालेंगे। यहाँ मैं चार चम्मच baisin ले रही हूँ। और इसमें हम ये आधा चम्मच नमक डालेंगे। ये आधा चम्मच ही है, मैंने दो बार करके डाला है। और ये वन फोर्थ टीस्पून टर हल्दी है। और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। ये अजवाइन है वन फोर्थ टीस्पून। इसे हम हाथ पे थोड़ा सा क्रश करके डालेंगे। ये garam masala one four teaspoon. मसाले आप अपने टेस्ट के अनुसार बढ़ा भी सकते हैं। और यहाँ मैं इसमें एक प्याज और ये दो तीन हरी मिर्ची हैं, इन्हें ऐड करूँगी। तो हम पानी डाल के इसका एक पतला बैटर तैयार करेंगे, घोल तैयार कर लेंगे। ये देखिए सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं और ये हमारा बैटर हमें इस फॉर्म में इसे चाहिए। तवा मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है। तो ये है हमारी रोटी और अब हम इसके ऊपर में बैटर फैलाएंगे।
हमें बैटर अच्छे से फैलाना है, एक भी कोना इसका दिखना नहीं चाहिए, वो हमें इसे पूरा कवर करना होगा। रोटी को अंदर ही रखना है और देखिए किनारों से, किनारों तक में अच्छे से लगाना है। देखिए मैं लगा रही हूँ ना। तो अब हम अपने तवे पर तेल डालेंगे। यहाँ मैंने दो चम्मच तेल डाला है। तेल थोड़ा ज़्यादा डलेगा क्योंकि ये नॉन स्टिक नहीं है, लोहे का तवा है। आप चाहें तो नॉन स्टिक में बना सकते हैं, उसमें कम तेल में हो जाएगा। अब हम इसे आराम से इसके ऊपर डाल देंगे। जब तक ये एक साइड से सिक रहा है, हम इसमें दूसरी साइड से अपना बैटर लगाएंगे दोबारा। तो ये हमने दूसरी साइड भी अच्छे से बैटर लगा दिया है और अब हम देखेंगे कि ये नीचे से सिक चुका है कि नहीं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये नीचे से भी गोल्डन हो चुका है। तो अब हम इसको पलट के दूसरी तरफ से सेकेंगे। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है और ये एकदम क्रिस्पी हो गया है। तो अब हम यहाँ से भी तेल डाल के इसको अच्छे से सेक लेंगे। हमें इन्हें मीडियम फ्लेम पे ही सेकना होगा दोनों तरफ से। अगर हम हाई पे रखेंगे इसको तो ये जल जाएगा और अच्छे से क्रिस्पी नहीं हो पाएगा। तो आप इसे कोशिश कीजिएगा मीडियम फ्लेम पे ही आराम से सेकने दीजिएगा जब तक ये अच्छी तरह से गोल्डन कलर में और क्रिस्पी नहीं हो जाता है। तो लीजिए फ्रेंड्स, ये हमारा दोनों तरफ से सिक के तैयार हो गया है और अब हम इसको उतार लेंगे। ये हमारा रेडी है सर्व के लिए। देखिए मैंने इसके ऐसे फोर पीसेस कर दिए हैं। आप इसे किसी भी चटनी के साथ में या फिर कर्ड के साथ में सर्व कर सकते हैं। मैं इसे चटनी के साथ में सर्व कर रही हूँ।
तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी रेसिपी आज की। आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।